Guys, welcome to your own channel Civils Taiyari. इससे पहले कि हम कॉम्प्रिहेंसिव न्यूज़ एनालिसिस शुरू करें, सबसे पहले हम आज का डेली आंसर राइटिंग चैलेंज के क्वेश्चंस देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, of all food consumed 92% is purchased in India. In this context analyse how COVID nineteen affect food supply chain in India. तो ये हमारा हमने EPW से लिया है, बहुत इंपॉर्टेंट हमारा टॉपिक है आज का, आपका फूड सप्लाई चेन्स के बारे में है और इसका हम आज बहुत डिटेल में डिस्कशन करेंगे। मैं आपको गारंटी देती हूँ, अगर फूड सप्लाई चेन से कोई क्वेश्चन आया तो आपको जो है बहुत अच्छा एक आंसर मैं बनवा के दूंगी कि आपको जो है बिल्कुल बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी, एकदम दिमाग में ना छप जाएगा ये आंसर इसका। तो ये पहला क्वेश्चन है आपका। दूसरा क्वेश्चन है, there is a strong case for multilateral world order and India can play a leading role in it. मतलब कि बहुपक्षीय विश्व व्यवस्था में का एक मजबूत मामला है कोविड की वजह से और भारत इसमें एक अग्रणी भूमिका निभा सकता है। अगेन ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि अलायंस फॉर वर्ल्ड ऑर्डर करके एक जो है नई संस्था शुरू हुई है फ्रांस और जर्मनी के द्वारा, तो अलायंस फॉर मल्टीलेटरलिज्म भी जिसका दूसरा नाम है, तो उसी वजह से मल्टीलेटरल वर्ल्ड पे आपको डेफिनेटली एक क्वेश्चन मिलेगा और ये बहुत ही अच्छा यहाँ से आंसर हमें मिलने जा रहा है आज का। तो अगेन ये वाला आंसर आपको एक बहुत अच्छे मार्क्स जो है बना के देगा। और तीसरा क्वेश्चन है आपका, how can bonds like consol bonds solve the problem of rising deficit and strengthen our fight against COVID. तो क्योंकि देखिए इकोनॉमिक समस्या हो रही है तो इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट हो सकता है कि कंसोल बॉन्ड जैसे बॉन्ड हमारी जो है फिस्कल डेफिसिट को की समस्या को कैसे हल कर सकते हैं। तो आज के तीनों क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छे से सुनिएगा और अच्छे से अपना साथ साथ जो पॉइंट्स बताऊँ उनको नोट डाउन कर लीजिएगा, क्योंकि ये क्वेश्चन आपके आ सकते हैं, इनमें से कोई भी क्वेश्चन आपका आ सकता है। बहुत ही ध्यान से, बहुत ही ढूंढ ढांड के मैंने ये आज के आर्टिकल्स स्पेसिफिकली जो पहला आर्टिकल है बहुत ढूंढने के बाद ये आर्टिकल मैंने आपके लिए लेकर मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ। तो चलिए टाइम वेस्ट किए बिना शुरू करते हैं। तो आर्टिकल शुरू करने से पहले आज माइंड मैप देख लेते हैं। आज का माइंड मैप थोड़ा सा बड़ा बना है। फूड सप्लाई चेन्स के बारे में है की फीचर्स क्या होते हैं फूड सप्लाई चेन के इंडिया में। पहला की फीचर है कि यहाँ पे जो डोमिनेंस है ना परचेज फूड की है, 92% फूड हम परचेज करते हैं। दूसरा की फीचर है कि प्राइवेट सेक्टर इसे डोमिनेट करता है, मतलब कि 95% जो फूड है उसको प्राइवेट सेक्टर की कंपनियां सेल करती हैं और 5% जो हमारा फूड है वो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम से आता है। तीसरा की फीचर है पोस्ट फार्म गेट डोमिनेट करता है फूड सप्लाई चेन को। पोस्ट फार्म गेट मतलब फार्म्स के आगे, जैसे कि प्रोसेसिंग हो गया, रिटेलिंग एक्टिविटीज़ हो गई, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फूड सप्लाई चेन में। और 60% सारी जो एक्टिविटी है फूड सप्लाई चेन की वो पोस्ट फार्म गेट एक्टिविटीज़ हैं। चौथा जो हमारा की फीचर है फूड सप्लाई चेन का वो ये है कि हमारी स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस ये डोमिनेट करती हैं फूड सप्लाई चेन को। 72 से 83% सारा जो हम फूड कंज्यूम करते हैं ये स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस के द्वारा हैंडल किया जाता है, जैसे कि किराना स्टोर्स हो गए, छोटे छोटे ढाबे हो गए, ये सारी चीज़ें। फिर नेक्स्ट हमारा की फीचर है कि जो पेरिशेबल्स होते हैं ना, जो जल्दी ख़राब हो जाते हैं, उनका शेयर बहुत ज़्यादा है फूड सप्लाई चेन में। 78.5% जो भी हम फूड कंज्यूम करते हैं वो पेरिशेबल है, जैसे मिल्क हो गया, वेजिटेबल्स हो गई, फिश हो गया, एग्स हो गई, तो ये पेरिशेबल की उस कैटेगरी में आता है। और लास्ट हमारा फीचर है कि रूरल फूड अर्बन, रूरल और अर्बन फूड और लेबर मार्केट इंटीग्रेट हो गए हैं फूड सप्लाई चेन की वजह से। 60% जो हमारे रूरल हाउस होल्ड्स हैं वो रूरल नॉन फार्म एम्प्लॉयमेंट पे डिपेंड करते हैं और रूरल नॉन फार्म एम्प्लॉयमेंट जो है फूड सप्लाई चेन से निकल के आता है। तो ये हमारे फीचर्स हो गए। अब <coughs> सॉरी गाइज, थोड़ा सा मेरी तबीयत आज ख़राब है, इसीलिए थोड़ा सा लेट भी हो गए हैं। अब देखते हैं कि कोविड का क्या इम्पैक्ट पड़ेगा फूड सप्लाई चेन पे। पहला इम्पैक्ट पड़ेगा फूड की सिक्योरिटी पे। फूड सिक्योर की सिक्योरिटी जो है हार्म होगी, क्योंकि देखिए सप्लाई चेन डिसरप्ट हो रही है कोविड की वजह से, लॉकडाउन है, कोविड है, उसकी वजह से सप्लाई चेन डिसरप्ट है और फूड जब अवेलेबल नहीं होगा तो फूड का इन्फ्लेशन बढ़ जाएगा और उससे जो है सोशल अनरेस्ट होता है। पोस्ट फार्म गेट पे भी इफेक्ट पड़ेगा, सबसे ज़्यादा इफेक्ट जो है आपका पोस्ट फार्म गेट एक्टिविटीज़ पे पड़ेगा, जिसको अभी हम डिटेल में देखेंगे। और स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस पे भी बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे जो है अब कस्टमर के दिमाग में हाइजीन कॉन्शियसनेस आने लगेगी और ऐसे में वो छोटे छोटे जो वर्कर्स होते हैं, एस एम ईज होती हैं, वो हाइजीन को इतना इंपॉर्टेंस नहीं दे पाती हैं। दूसरी चीज़, स्ट्रिंजेंट फूड सेफ्टी नॉर्म्स हो जाएंगे, जिससे एस एम ईज पे फ़र्क पड़ेगा। फार्म सेक्टर पे क्या फ़र्क पड़ेगा? चार फ़र्क पड़ेंगे। पहली चीज़, डिमांड जो है कम हो जाएगी क्योंकि लोगों की इनकम कम हो रही है, सप्लाई चेन डिस्टर्ब हो रही है। तीसरी चीज़, एक्सेस टू लेबर कम हो जा रहा है क्योंकि माइग्रेंट लेबर अपने विलेजेस को वापस लौट रहे हैं। और चौथी चीज़ जो इन इन सब का क्यूमुलेटिव इम्पैक्ट ये होगा कि हमारी जो रूरल नॉन फार्म एम्प्लॉयमेंट होगा वो रिड्यूस हो जाएगा। वे फॉरवर्ड, पॉलिसी इंटरवेंशन क्या कर सकते हैं? देखिए, पॉलिसी इंटरवेंशन तब आप कर सकते हैं जब आपको पॉलिसी चैलेंजेस पता हो। पॉलिसी चैलेंजेस ये हैं कि हमारा जो कोविड नाइन्टीन है ना, ये इसको जो है, इसका जो हेल्थ मेजर है, इसको हमें मतलब इम्प्लीमेंट करना है, मतलब हेल्थ को हमें इम्प्रूव करना है। पहला पॉलिसी चैलेंज ये है। दूसरा है कि हमें एफ एस सीज़ को, मतलब फूड सप्लाई चेन्स को सपोर्ट करना है आउटपुट के टर्म्स में भी और एम्प्लॉयमेंट के टर्म्स में भी। तीसरा है कि हमें मार्शलिंग करनी है अपने स्केर्स गवर्नमेंट रिसोर्सेज की। तो रिकमेंडेशन क्या देंगे हम वे फॉरवर्ड में, ये पॉलिसी रिकमेंडेशंस आएंगे। पहली चीज़, हमें इमीडिएट सपोर्ट देना होगा एस एम ईज़ को, जिससे कि वो रेंट, एनर्जी और लेबर बिल्स की नीड को मीट कर सकें। दूसरा, हमें डायरेक्ट इनकम सपोर्ट देना होगा कंज्यूमर को, जिससे कि वो अपनी डिमांड को एनहेंस कर सके। तीसरा, हमें जो है कैश फॉर वर्क स्कीम करनी होगी वर्कर्स के लिए, जिससे कि वर्कर्स अपने कामों पर जा सकें और वापस जो है जब लॉकडाउन खुल जाता है, जब स्थिति नॉर्मलाइज होती है, तो अर्बन एरियाज़ में अपना सपोर्ट दे सकें और जब तक वो रूरल एरियाज़ में है तो रूरल एरियाज़ में भी वो फार्म पे अपना सपोर्ट दे सकें। सैनिटेशन हमें होलसेल और वेट मार्केट में बढ़ाना होगा, मंडीज़ में सैनिटेशन बढ़ाना होगा, जिससे कि कोविड के केसेस मंडीज़ में ना आएँ। अगर मंडीज़ में केसेस आएंगे ना तो यहाँ से जो डिमांड है वो अपने आप श्रिंक हो जाएगी, तो ये चीज़ हमें रिमूव करनी है गवर्नमेंट को। और दूसरा, फ्री मूवमेंट करना है लॉजिस्टिक सर्विसेज का।
तो चलिए अब इसके आर्टिकल को देख लेते हैं एक बार। तो आर्टिकल का नाम है Covid nineteen disruption of India's transforms food supply chain. तो कोविड नाइन्टीन जो है इसने इंडियन इकोनॉमी पे काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट डाला है और आज हम देखेंगे कि इसने फूड सप्लाई चेन पे क्या इम्पैक्ट डाला है। <clears throat> देखिए, फूड सप्लाई चेन बहुत जो है ट्रांजिशन हो गई हैं। पहले ये पहले ये ट्रेडिशनल थी, मतलब गांव में लोग उगाते थे और वहीं से खा लेते थे। अब ये काफ़ी ट्रांस ट्रांजिशनल हो गई हैं और दो दशक में ही काफ़ी ज़्यादा इंटीग्रेशन हो चुका है। अस्सी परसेंट जो हमारी फूड सप्लाई चेन है नॉन फूड ग्रेन की कंप्राइज करती है, मतलब कि ये आपका हो गया पेरिशेबल से, तो पेरिशेबल से है, पोस्ट फार्म गेट से है, और 85 परसेंट जो हमारी फूड सप्लाई चेन है वो स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस पे डिपेंडेंट है। 96 परसेंट जो हमारी फूड सप्लाई चेन है ये प्राइवेट सेक्टर के द्वारा रन की जाती है और गवर्नमेंट सेक्टर केवल चार से पाँच परसेंट इंडिया की फूड सप्लाई चेन को मैनेज करता है। और इसीलिए फूड सप्लाई चेन का अगर कैरेक्टरिस्टिक देखें तो ये रूरल हिंटरलैंड्स में है, पेरी अर्बन मतलब सेमी अर्बन एरियाज़ में है, अर्बन एरियाज़ में है, और इसका बहुत टाइट और फ्लूइड कनेक्शन है दोनों डायरेक्शन में, मतलब रूरल और अर्बन इंटीग्रेशन बहुत हाई देखने को मिलता है। तो अब की फैक्ट्स देख लेते हैं इंडियन फूड सप्लाई चेन के। पहला की फैक्ट ये है कि हमारी जो डोमिनेंस है वो परचेज फूड पर है। जितना भी फूड कंज्यूम होता है उसमें से 92 परसेंट हम परचेज करते हैं। अब देखिए 92 परसेंट की फिगर कहाँ से आई है। जितना भी हमने 92 परसेंट का फिगर दिया है, 60 परसेंट जो कंजम्पशन है वो अर्बन कंज्यूमर्स के द्वारा किया जाता है। अगर आप एनएसएसओ का सर्वे देखेंगे तो एनएसएसओ का सर्वे ये बताता है कि जितना भी फूड अर्बन कंज्यूमर कंज्यूम करते हैं उसमें मैक्सिमम ऑलमोस्ट ऑल वो जो है परचेजिंग करके करते हैं। अर्बन एरियाज़ में लोग अपना खाना उगा के नहीं खरीदते खाते हैं। <clears throat> अब अगर हम रूरल एरियाज़ की बात करें, जो 40 परसेंट बचा, 60 परसेंट तो ये अर्बन एरियाज़ में कंजम्पशन हो रहा है परचेजिंग किया। 40 परसेंट जो बचता है उसमें से आठ अस्सी परसेंट, चालीस का अस्सी परसेंट हो गया बत्तीस परसेंट, तो थर्टी टू परसेंट जो है रूरल एरियाज़ में भी परचेज करके फूड खाया जाता है और सिर्फ एट परसेंट जो फूड है ना वो जो है सेल्फ कंजम्पशन के लिए उगाया जाता है। तो अगेन ये सिक्सटी प्लस थर्टी टू कितना हो गया, नाइन्टी टू परसेंट की ये फिगर हम ऐसे रीच किए हैं। अब इंडिया का जो फूड सप्लाई चेन है उसमें जो परचेज फूड मार्केट है उसका मार्केट काफ़ी बड़ा है। देखिए नाइन्टी टू परसेंट अगर आप फूड कंज्यूम कर रहे हैं परचेज का, तो आप सोचिए कि 130 करोड़ की हमारी पॉपुलेशन है, 130 करोड़ में से बानवे परसेंट जो हाउस होल्ड्स हैं या इंडिविजुअल्स हैं वो फूड परचेज करके खा रहे हैं। तो फूड परचेज का मार्केट बहुत बड़ा है इंडिया के अंदर। और जो भी हमारा परचेजिंग होती है और जो भी हमारा फूड का प्रोडक्शन होता है, जो फूड का प्रोडक्शन हमारा one point two two four billion tons का है दो हज़ार सत्रह में, इसका एक बहुत बड़ा हिस्सा जो है हमने सेल्फ कंजम्पशन के लिए इस परचेज फूड के बेसिस में खाया था।
अब प्राइवेट सेक्टर की अगर बात करें तो प्राइवेट सेक्टर डोमिनेट करता है फूड मार्केट में। जो भी प्राइवेट आपका फूड पर सेल होता है, परचेजिंग, परचेज फूड जितना भी है उसमें से 95% जो परचेजिंग है वो प्राइवेट सेक्टर से की जाती है और केवल 5% जो है गवर्नमेंट से आती है पीडीएस सिस्टम के थ्रू। गवर्नमेंट इस, इस, इस टर्म्स में अगर आप देखेंगे तो गवर्नमेंट बहुत ही एक छोटा सा हिस्सा फूड सप्लाई चेन में निभाता है, इसीलिए गवर्नमेंट की कैपेसिटी ही नहीं है कि वो प्राइवेट सेक्टर को रिप्लेस कर सके फूड सप्लाई में, और इसीलिए जो है फूड सप्लाई में बहुत ज़्यादा इंटीग्रेशन है पब्लिक सेक्टर प्राइवेट सेक्टर का। अब पोस्ट फार्म गेट जो है डोमिनेट करता है फूड सप्लाई चेन एक्टिविटीज़ को। 60% जितनी भी हमारी फूड सप्लाई चेन एक्टिविटीज़ होती हैं वो पोस्ट फार्म गेट होती हैं। पोस्ट फार्म गेट का मतलब ये हुआ कि हम जो है फार्म के बियॉन्ड, जैसे ही मतलब एक बार कट जाता है ना उसके बाद जो किया जाता है, जैसे कि प्रोसेसिंग की जाती है, फिर उसका जो है रिटेल सेलिंग होती है, होल सेलिंग होती है, ये सारा आपका पोस्ट फार्म गेट होता है। अब अगर फूड सप्लाई चेन की बात करें तो इसमें जो है सब बहुत डोमिनेशन है स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस का। 72% से 83% जो भी हम फूड कंज्यूम करते हैं इंडिया में, ये स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस के द्वारा हैंडल किया जाता है और ये होल सेलिंग का काम करते हैं on market as well as in rural term, off market, mandis में प्रोसेसिंग का काम करते हैं एसएमईज, लॉजिस्टिक का काम करती हैं, रिटेल जैसे कि किराना और हाट हो गया इसका काम करती हैं, फूड सर्विसेज प्रोवाइड करती हैं जैसे कि छोटे रेस्टोरेंट हो गए, ढाबेज हो गए, मील वेंडर्स हो गए, और जैसे कि आप आपने देखा होगा उसमें डब्बा वालाज होते हैं मुंबई में, तो ये सारे आपके फूड सप्लाई चेन का ही हिस्सा हैं। ये जो एसएमईज होती हैं, स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस होती हैं, ये बहुत तेज़ी से डेवलप हो रही हैं और कहीं पे भी स्पॉन्टेनियसली ये ग्रो करने लगती हैं और ये सिटीज़ की सप्लाई चेन का एक बहुत बड़ा हिस्सा है। इसी तरह से अगर आप एसएमईज़ की बात करें तो ये जो है सेल्फ एम्प्लॉयमेंट देती हैं ये बहुत सारे लोगों को। कैजुअल एम्प्लॉयमेंट भी इसमें बहुत ज़्यादा है डे लेबर्स का, जैसे कि ट्रक में लोडिंग अनलोडिंग का काम हो गया, आ, मंडी और हाटों में काम हो गया, इधर से उधर सामान ले जाने का, तो यहाँ पे और छोटे छोटे मिल्स होते हैं, राइस मिल हो गए, बाकी वेयर हाउसेस हो गए, ये सारी चीज़ें हमारी जो है कैजुअल वर्कर के द्वारा और सेल्फ एम्प्लॉयड वर्कर्स के द्वारा प्रोवाइड की जाती हैं। तो ये जिग इकोनॉमी का एक बहुत बड़ा हिस्सा है, जिग इकोनॉमी का हिस्सा है आपका फूड सप्लाई चेन। यहाँ पे जो है मॉडर्न सेक्टर भी इमर्ज कर रहा है सुपरमार्केट का, और सुपरमार्केट का जो सेक्टर है अभी बहुत, उसका जो शेयर है, मार्केट शेयर है, बहुत कम है। हाल पर अगर हम दोनों को कंपेयर करें, एसएमईज़ और फूड जो सुपरमार्केट है, इन दोनों को कंपेयर करें तो सुपरमार्केट में कैपेसिटी है कि वो हाइजीन की प्रैक्टिसेस को इंट्रोड्यूस कर सके, और एसएमईज़ में ये कैपेसिटी नहीं है, क्योंकि एसएमईज़ में जो भी आपके कॉन्स्टिट्यूएंट वर्कर्स आ रहे हैं वो आपके कैजुअल सेक्टर से आ रहे हैं, और सुपरमार्केट में जो वर्कर आ रहे हैं वो आपके ऑर्गेनाइज सेक्टर से आ रहे हैं। दूसरा, जो पॉकेट्स होती हैं सुपरमार्केट की वो काफ़ी ज़्यादा होती हैं, एसएमई की जो स्पेंडिंग कैपेसिटी है वो लिमिटेड है। नेक्स्ट हम आते हैं पेरिशेबल की शेयर पे। तो पेरिशेबल का शेयर बहुत ज़्यादा है food security, food supply chain में आपका।
ऑलमोस्ट 78.5% जो भी हम कंजम्पशन करते हैं फूड का, उसमें से हमारा जो है नॉन ग्रेन कंजम्पशन होता है, जैसे कि पेरिशेबल, जैसे सब्जी हो गई, चिकन हो गई, एडिबल ऑयल्स हो गए, फ्रूट हो गया, मिल्क हो गया, फिश हो गया। अब देखिए इसका मतलब ये हुआ कि ये जो आपके जो भी पेरिशेबल्स होते हैं 78.5% बहुत बड़ी फिगर है, तो कंटिन्यूसली इसको रीप्लेनिश करना होगा, मतलब बार, क्योंकि अगर ज़्यादा दिन इसकी शेल्फ लाइफ बहुत छोटी है तो इसको हमें रीप्लेनिश करना होगा, क्योंकि हमें रीप्लेनिश करना होता है इसीलिए मूवमेंट बहुत ज़्यादा चाहिए और इसीलिए फूड सप्लाई चेन काफ़ी इंटीग्रेटेड हो जाती है। नेक्स्ट हमारा रूरल अर्बन और लेबर मार्केट इंटीग्रेशन है एफएससी के थ्रू। तो रूरल हाउस होल्ड बहुत क्लोजली लिंक्ड हैं, डायरेक्टली भी और इनडायरेक्टली भी फूड सप्लाई चेन से, और फूड सप्लाई चेन बहुत क्लोजली लिंक्ड है आपका टायर वन और टायर टू सिटीज़ से, अ, क्योंकि यहाँ पे जो टायर वन और टायर टू के सिटीज़ हैं, यहाँ पे जो है ये लेबर मार्केट, ये, ये जो भी सिटीज़ हैं ये आपके फार्म से एकदम इंटीग्रेटेड हैं। इनको खाना तभी पहुँचेगा जब फार्म से इनके पास, रूरल एरिया से इनके पास खाना पहुँचेगा। अब देखिए रूरल एरियाज़ काफ़ी डेंसली पॉपुलेटेड हैं और यहाँ पे जो है पेरी अर्बन एरियाज़ भी काफ़ी क्लोजली लिंक्ड है। यहाँ पे कॉरिडोर जैसा, कॉरिडोर जोन्स होती हैं, जैसे कि आप दिल्ली के आसपास देखेंगे तो हरियाणा में और साथ साथ वेस्टर्न यूपी में कॉरिडोर जोन्स हैं, और जो रूरल एरियाज़ हैं वहाँ से सीधा जो है आपका सामान एक जाता है दिल्ली की मंडियों में। तो यहाँ पे बहुत क्लोज इंटीग्रेशन है। मान लीजिए दिल्ली की मंडी में कोई समस्या आ जाती है तो उसका सीधा सीधा इम्पैक्ट ना रूरल एरियाज़ के फार्मर्स पे पड़ेगा और आपके फूड सप्लाई चेन के जो भी वहाँ पे प्लेयर्स होंगे उन सब पे पड़ेगा। तो यहाँ से मैग्नेटिक लिंकेजेस होती हैं रूरल एरियाज़ की, और ये जो है ये बहुत आपका डिस्टिंक्टिव फीचर है, न केवल इंडिया का बल्कि बांग्लादेश का भी ये बहुत डिस्टिंक्टिव फीचर है। रूरल हाउस होल्ड अपना 61% जो इनकम है वो नॉन फार्म एम्प्लॉयड में आर एन एफ ई में डिपेंड करता है, और ये इसका एक सब्सटैंशियल अमाउंट जो रूरल नॉन फार्म एम्प्लॉयमेंट का आता है वो फूड सप्लाई चेन से आता है, जैसे कि एग्री होलसेल फूड से आ गया या प्रोसेसिंग से आ गया, लॉजिस्टिक्स से आ गया, रिटेल सेक्टर से आ गया, फूड सर्विसेज से आ गया, ये डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली। तो लॉजिस्टिक या बाकी सर्विसेज जो है रूरल हाउस होल्ड्स प्रोवाइड करते हैं और इसी तरह से वो एक बड़ा हिस्सा प्ले करते हैं फूड, आपकी फूड सप्लाई चेन्स में। दूसरी चीज़ ये भी है कि देखिए फार्मर्स जो है काफ़ी जो लैंडलेस फार्मर्स हैं वो फार्म बेचर्स वगैरह पे डिपेंड करते हैं, लेबर पे डिपेंड करते हैं, और ये जो लेबर है ना ये कंटिन्यूसली रूरल एरिया से टाउन में माइग्रेट करती रहती है। तो यहाँ से भी जो है डिपेंडेंस आती है आपकी फार्मर्स की फूड सप्लाई चेन पर। अब कोविड का क्या इम्पैक्ट पड़ेगा फूड सप्लाई चेन पे, ये हमारे क्वेश्चन का एक बड़ा हिस्सा था, तो ये इंपॉर्टेंट है। पहली चीज़ क्या है, इसकी जो है फूड सिक्योरिटी पर इसका बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ेगा। हमारा कोविड नाइन्टीन का जो सबसे इंपॉर्टेंट इफेक्ट होगा ये नेशनल फूड सिक्योरिटी पे होगा, क्योंकि इसका इम्पैक्ट जो है फूड सप्लाई चेन पे पड़ता है। हमने अभी अभी देखा कि 92% जो फूड कंज्यूम्ड है इंडिया में वो परचेज फूड होता है, और जो भी हमारा फूड परचेज़ किया जा रहा है वो आप हमारा जो है फूड सप्लाई चेन से परचेज़ किया जा रहा है। बहुत कम जो है हमें रेफ्यूज मिलेगा फूड मार्केट, मार्केट इफेक्ट के बियॉन्ड। मतलब देखिए सिर्फ पाँच परसेंट जो है हम गवर्नमेंट पे डिपेंडेंट हैं, बाकी नाइन्टी फाइव परसेंट हमारा जो डिपेंडेंसी है वो प्राइवेट सेक्टर पे डिपेंडेंसी है। और जब हम जो है ninety two percent food purchase करके खाते हैं तो ऐसे में हमारी जो डिपेंडेंसी हो जाती है फूड सिक्योर्ड, वो हमारी फूड सप्लाई चेन के इफेक्टिव वर्किंग पे हो जाती है। अगर food supply chain effectively work नहीं करेगी तो फूड सिक्योरिटी को भी हार्म होगा। तो <clears throat> इसका जो है, और अगर फूड सप्लाई चेन को हार्म होता है, फूड सप्लाई चेन किसी भी तरह से अगर डिसरप्ट होती है तो फूड के प्राइसेस बढ़ जाएंगे। फूड के प्राइसेस बढ़ने से सोशल अनरेस्ट होगा और इससे हमारी फूड सप्लाई चेन और ज़्यादा ब्रेकडाउन होगी। फूड सिक्योरिटी जो है शॉर्ट हो जाएगी, कुछ स्टे शॉर्ट टर्म में जो है कम हो जाएगी। मीडियम टर्म में यहाँ पे हमें प्रोडक्टिविटी पे इन्वेस्टमेंट करने होंगे और फूड राइस प्राइसेस अगर हाई हो जाते हैं तो इससे हमारी इम्पीडिंग, इससे जो है शॉर्टेजेस बढ़ेंगी फूड, फूड के सेक्टर में और इससे जो है एक विशेष साइकिल शुरू हो जाती है जिससे अल्टीमेटली जो है सोशल अनरेस्ट हो सकता है। दूसरा जो इम्पैक्ट पड़ेगा वो पोस्ट फार्म गेट इफेक्ट पड़ेगा। देखिए हमने देखा था कि पोस्ट फार्म गेट जो है एक्टिविटीज़ फूड सप्लाई चेन में डोमिनेट करती हैं। तो जो फार्म्स और वर्कर्स हो गए, मिड स्ट्रीम होलसेल की बात हो गई, प्रोसेसिंग की बात हो गई, लॉजिस्टिक की बात हो गई आपकी, आ, से, या फिर डाउन स्ट्रीम में रिटेल की बात हो गई या फूड सर्विसेज की बात हो गई, ये सारे लोग, इन सभी लोगों पर फूड सप्लाई चेन के डिसरप्शन का फ़र्क पड़ेगा। और देखिए इतना ज़्यादा फ़र्क जो है फार्मर्स पे नहीं पड़ेगा क्योंकि फार्मर जो है प्रोड्यूसर है, वहाँ से बिगिन होती है। प्रोड्यूसर ने प्रोड्यूस कर दिया, मंडी तक पहुँचा दिया। प्रोड्यूसर का काम है प्रोडक्शन करना और अगर उससे कोई और नहीं खरीदता है तो गवर्नमेंट तो खरीद ही लेगी। तो फार्मर के ऊपर इतना इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा, बट बाकी जो भी आपके मेन मिड स्ट्रीम और डाउन स्ट्रीम जो भी लिंकेजेस हैं उन पे बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा और फूड सप्लाई चेन डिसरप्ट होने पर का इम्पैक्ट उन पर काफ़ी ज़्यादा होगा। पहली चीज़ क्या है, सिक्सटी परसेंट जो हमारी फूड सप्लाई चेन है वो फूड प्राइसेस के फॉर्मेशन पे डिपेंड करती है और एफएससी का जो एम्प्लॉयमेंट होता है वो बहुत ज़्यादा employment post farm gate activity से आता है। अब पोस्ट फार्म गेट एक्टिविटी की अगर बात करें तो ये हमारी सेमी अर्बन रूरल एरियाज़ में, टाउन्स में, सेकेंडरी सिटीज़ में और ऐसे एरियाज़ में हैं जो फार्म के आसपास होते हैं। <clears throat> अब देखिए यहाँ पे जो कोविड नाइन्टीन की प्रॉपर्टी है उससे ये क्लियर है कि ह्यूमन कांटेक्ट के थ्रू जो है कोविड नाइन्टीन पहुँच फैलता है। ऐसे में जहाँ पे भी पॉपुलेशन डेंसिटी ज़्यादा होगी वहाँ पे स्प्रेड बढ़ जाएगा। तो ऐसे में जो पोस्ट फार्म गेट एक्टिविटीज़ होती हैं इनको जो है इनमें इनको ऑपरेट करने में प्रॉब्लम आएगी क्योंकि पोस्ट फार्म गेट एक्टिविटी में बहुत ज़्यादा जो है लोग इन्वॉल्व होते हैं। और यहाँ पे जो है डेंस एनक्लोजमेंट एरियाज जैसे कि मंडी में हो गया ना, बहुत इनक्लोज एरिया होता है, वहाँ पे बहुत सारे लोग एक साथ काम कर रहे हैं। फार्म्स में की अगर बात करें तो फार्म में लोग बहुत दूर दूर काम करते हैं, तो इसीलिए जो डिसरप्शन होगा वो पोस्ट फार्म गेट पे ज़्यादा पड़ेगा as compare to farm activity, क्योंकि फार्म एक्टिविटी में लोग दूर दूर स्प्रेड हैं, तो ऐसे में जो डिजीज़ का फैलने का खतरा है फार्म एक्टिविटीज़ में कम है और मंडीज़ वगैरह में, क्लस्टर्स वगैरह में ज़्यादा है, तो इसीलिए पोस्ट फार्म गेट पे इफेक्ट ज़्यादा होगा।
अब डाउन स्ट्रीम पे क्या इफेक्ट पड़ेगा? कोविड नाइन्टीन का बहुत बड़ा इम्पैक्ट जो है एसएमईज के डाउन स्ट्रीम सेगमेंट पे भी पड़ेगा। डाउन स्ट्रीम सेगमेंट की अगर बात करें तो 92 परसेंट जो इंडिया का फूड कंज्यूम फूड होता है, फूड परचेज होता है, वो कंजम्पशन के लिए परचेज होता है। और 80 टू 90 परसेंट जो हमारा फूड का परचेजिंग है वो स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस से की जाती है। अब अगर स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस के ऑपरेशन की बात करें तो यहाँ पे ऑपरेशंस जो है लेबर इंटेंसिव होते हैं और डेंसिटी जो वर्कर्स की होती है वो ज़्यादा होती है, स्मॉल स्पेसेस में ज़्यादा वर्कर काम करते हैं। अगेन अभी अभी हमने देखा कि कोविड जो है वर्कर्स जितनी ज़्यादा पॉपुलेशन डेंसिटी होगी उतना तेज़ी से फैलेगा, तो small market and medium enterprises का जो वर्किंग होगी वो डिसरप्ट हो जाएगी क्योंकि कोविड का खतरा है। और ऐसे में हाइजीन प्रैक्टिसेस वो जो है जल्दी से फॉलो नहीं कर सकते क्योंकि एसएमईज़ की कैपेसिटी होती है वो ज़्यादा ना तो टेक्नोलॉजी पे खर्च कर सकते हैं ना ही हाइजीन के प्रैक्टिसेस पे ज़्यादा खर्च कर सकते हैं, और इसीलिए यहाँ पे जो है रिस्क बढ़ जाएगा। दूसरी चीज़ क्या है, एसएमईज़ के पास एसेंशियल टूल्स नहीं होते हैं जिससे कि वो कंटिन्यूटी एक्सेस मतलब प्रोडक्ट्स की कंटिन्यूटी को मेंटेन कर पाएँ और हाइजीन प्रैक्टिसेस को भी अपने साथ मेंटेन कर पाएँ, क्योंकि देखिए एसएमईज़ के कोई बंधे हुए सप्लायर्स नहीं होते हैं, उनको जो है डेली जैसे मंडी में जाकर के सप्लाई इंश्योर करनी पड़ती है। और अगर हम सुपर मार्केट की बात करें तो सुपर मार्केट्स में जो है इंश्योर्ड सप्लायर्स होते हैं, वो उनकी जो है अच्छी एक लिंकेजेस होती है, बैक लिंकेज अच्छा होता है। तो सुपर मार्केट पे इतना फ़र्क नहीं पड़ेगा जितना एसएमईज़ पे पड़ेगा। और एसएमईज़ के पे फ़र्क पड़ने की वजह से ये जो एसएमईज़ होते हैं जो कि मंडीज़ पे और स्पॉट ऑक्शंस पे डिपेंड करते हैं, इनका जो है काफ़ी ज़्यादा घाटा होगा। और इनका घाटा क्योंकि हम ये फूड सप्लाई चेन में इनका बहुत बड़ा रोल होता है, तो इनके घाटे होने से फूड सप्लाई चेन बहुत तेज़ी से डिसरप्ट हो सकती है। तीसरी चीज़ क्या है कि मंडीज़ को जो है के अंदर बहुत स्ट्रॉन्ग कंस्ट्रेन किया जाएगा क्योंकि वहाँ पे लॉजिस्टिक कंट्रोल्स एनफोर्स करने पड़ेंगे। उसके अलावा वहाँ बहुत जो है रिगरस यहाँ पे मेंटेनिंग की जाएगी हाइजीन प्रैक्टिसेस की। और हाइजीन प्रैक्टिसेस वगैरह मेंटेन करना, इससे क्या होगा कि जो फूड सप्लाई चेन है ये आपकी क्लॉग हो जाएगी, मोबिलिटी जो है डिफ़िकल्ट हो जाएगी और मोबिलिटी डिफ़िकल्ट होने से फूड सप्लाई चेन के डिसरप्ट होने का खतरा बढ़ सकता है। स्पेसिफिकली इसका इम्पैक्ट जो है रूरल एरियाज़ में काफ़ी पड़ेगा। प्रोसेसिंग जो होती है एसएमईज, प्रोसेसिंग वाले जो एसएमईज होते हैं जो आटा बना रहे हैं, अचार बना रहे हैं, इनके पास भी सीवियर चैलेंजेस होंगे किरानाज और ढाबे जैसे। अगेन यहाँ पे जो है स्ट्रिंजेंट आपके फूड सेफ्टी मेजर्स पर लगा दिए जाएंगे जिससे इनको काम करने में थोड़ी सी दिक्कत होगी। अब फार्म सेक्टर की बात करते हैं कि फार्म सेक्टर पे क्या फ़र्क पड़ेगा। फार्म सेक्टर का डायरेक्ट इम्पैक्ट तो कम है बट इनडायरेक्ट इम्पैक्ट ज़्यादा है। डायरेक्ट इम्पैक्ट इसलिए कम है क्योंकि वहाँ पे जो है स्प्रेड आउट होते हैं, फार्मर्स जो है स्प्रेड आउट होकर काम करते हैं, ह्यूमन डेंसिटी कम होती है और इसीलिए जो इनकी वर्किंग है इस पर ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं पड़ने वाला है। बट एक बार इन्होंने जो है चीज़ें उगा दी, अब ये बेचने जब आएंगे तो थोड़ा सा इम्पैक्ट पड़ सकता है, कंस्ट्रेन होगा, डिमांड की तरफ से जो है कंस्ट्रेन आएगा, इनको कंस्ट्रेन फेस करना पड़ेगा, लोग डिमांड कम करेंगे गुड्स की, तो एक जो है इनकम इनकी रिड्यूस हो सकती है लॉस ऑफ डिमांड की वजह से। दूसरा जो इनका कंस्ट्रेन आएगा वो वो आपका आएगा कि मिड स्ट्रीम की जो इनपुट सप्लाई चेन है वो डिसरप्ट हो सकती है, जैसे कि फर्टिलाइज़र की सप्लाई चेन डिसरप्ट हो सकती है, सीड की सप्लाई चेन डिसरप्ट होती है हो सकती है, जिससे कि डायरेक्ट इम्पैक्ट पड़ेगा इनकी फार्मिंग एक्टिविटी पे। तीसरा जो फार्म सेक्टर पे इम्पैक्ट आने वाला है वो एक्सेस टू लेबर पर आएगा, मतलब लो लेबर को एक्सेस नहीं कर पाएंगे। हमने जो है कुछ दिन पहले देखा था कि पंजाब में जो है वो कॉटन ग्रो करना शुरू करने वाले हैं, क्योंकि वहाँ पे जो लेबर्स थे राइस और वीट में जो लोग सक्षम थे वो लोग माइग्रेंट लेबर्स थे और वो अब अपने गांव को वापस लौट गए। तो ऐसे में एक्सेस टू लेबर पे प्रॉब्लम आएगी। एक्सेस टू लेबर की प्रॉब्लम आने से क्या होगा कि वहाँ पे जो या तो वो अपना जो क्रॉप प्रोड्यूस करना चाहते हैं वो प्रोडक्शन नहीं कर पाएंगे, या फिर जो है लॉन्ग टर्म जो है इम्पैक्ट्स इसके पड़ने वाले हैं, जैसे कि फार्म वेजेस हमारे इंक्रीज़ हो जाएंगे, मैकेन मैकेनाइजेशन इंक्रीज़ हो सकता है और लैंडलेसनेस भी इंक्रीज़ हो सकती है। अब चौथी चीज़ जो फार्मर से पड़ेगी वो है कि जो हमारी रूरल नॉन फार्मिंग एम्प्लॉयमेंट है उस पर असर पड़ेगा। अब रूरल नॉन फार्मिंग एम्प्लॉयमेंट का हम देख ही चुके हैं कि ये काफ़ी लिंक्ड होता है फूड सप्लाई चेन से डायरेक्टली और इनडायरेक्टली। तो फूड सप्लाई चेन डिसरप्ट होने पर डायरेक्ट इम्पैक्ट पड़ेगा रूरल नॉन फार्मिंग एम्प्लॉयमेंट का। इससे जो है आपकी फूड सिक्योरिटी हर्ट होगी और प्रोडक्टिविटी भी फार्म की जो है कम हो जाएगी। अब इनफॉर्मल सेक्टर पे क्या फ़र्क पड़ने वाला है? इनफॉर्मल सेक्टर पे काफ़ी मासिव इम्पैक्ट पड़ेगा इनकम और जॉब के बेसिस में, क्योंकि हमने देखा था कि इनफॉर्मल वर्कर्स जो है डोमिनेट करते हैं हमारे फूड सप्लाई चेन्स को, तो इनके पास कोई सेफ्टी नेट नहीं होता है। ऐसे में जो इनका कम्यूटिंग होगा, वीकली कम्यूटिंग होगा, डेली कम्यूटिंग होगा, ये सब चीज़ें जो है स्टॉप हो सकती हैं या कंस्ट्रेन हो सकती हैं मोबिलिटी रेगुलेशन की वजह से। आना जाना पॉसिबल नहीं है ना, बसेस वगैरह सब बंद हैं, तो ये मोब ये जो है आसानी से कम्यूट नहीं कर पाएंगे और क्योंकि ये कम्यूट नहीं कर पा रहे हैं ऐसे में लेबर की जो कमी महसूस की जाएगी फूड सप्लाई चेन्स में। फूड सप्लाई चेन्स में लेबर की कमी महसूस होने की वजह से जो प्रोडक्टिविटी होगी फूड सप्लाई चेन की वो कम हो जाएगी। अब पॉलिसी इम्प्लीकेशन क्या करने चाहिए? पहली चीज़, पॉलिसी चैलेंज हम देख चुके हैं। शॉर्ट टर्म में बहुत सारे जो एफएससी बिजनेसेस होंगे उनको जो है लोअर फूड ट्रैफिक वो फेस करेंगे, इनको लोअर इनकम्स मिलेंगी और सब्सटैंशियल यहाँ पे अनएम्प्लॉयमेंट होगा। हमारे जो आने मीडियम टर्म में देखेंगे तो यहाँ पे जो है एवियन फ्लू की तरह यहाँ पे जो है इंड्यूस्ड आपकी कॉन्शियसनेस हो जाएगी, आपका हाइजीन कॉन्शियसनेस हो जाएगी। इससे जो मार्केट शेयर होगा लार्ज प्रोसेसिंग फर्म का वो बढ़ जाएगा, सुपर मार्केट का जो मार्केट शेयर होगा वो बढ़ जाएगा और आपके जो स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस हैं उनका मार्केट शेयर कम हो जाएगा। तो अगेन हमें एक चैलेंज होगा स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस को जो है सुधारने का। तो अब तीन मेजर जो है चैलेंजेस हैं। पहला, हमें जो है हेल्थ मेजर्स को इम्प्रूव करना है, दूसरा हमें एफ एस सीज को सपोर्ट करना है जैसे कि अनएम्प्लॉयमेंट होना हो, और तीसरा हम देख ही चुके चुके थे कि हमारे जो फूड मार्शलिंग करनी है रिसोर्सेज की जितना हो सके उतने अच्छे से। अब पॉलिसी रिकमेंडेशन क्या होनी चाहिए?
तो इंडियन गवर्नमेंट को मिनिमाइज़ करना चाहिए फूड सप्लाई चेन के डिसरप्शन को, क्योंकि अगर इसका डिसरप्शन होता है तो इसके बहुत जो है वाइडर इम्प्लीकेशन होंगे, न केवल फूड सिक्योरिटी इम्प्लीकेशन होंगे जो हम देख चुके हैं, बल्कि हमारे जो सोशल अनरेस्ट के इम्प्लीकेशन होंगे। उसके अलावा जो हमारा वीकेस्ट लिंक है हमारा रूरल रूरल एरियाज़ में फार्मर हो गया, फार्मर पे डायरेक्ट इम्पैक्ट पड़ेगा, इनफॉर्मल सेक्टर पे इम्पैक्ट पड़ेगा, तो ये सारी चीज़ें जो है इम्पैक्ट होंगे। ऐसे में हमें जो है दो प्रॉन्ग्ड स्ट्रैटेजी अपनानी चाहिए। पहली चीज़ हमें रोबस्ट हेल्थ पॉलिसी मेजर्स लेने चाहिए जिससे कि डिजीज़ का स्प्रेड रुक सके। दूसरा, हमें फूड सिक्योरिटी इम्पैक्ट को मिनिमाइज़ करना चाहिए जिससे कि हमारी इनकम और एम्प्लॉयमेंट पे खतरा ना हो। तो ऐसे में हम क्या-क्या कर सकते हैं? तो पहली चीज़ जो हम कर सकते हैं वो एस एम ईज़ के लिए कर सकते हैं। मिड स्ट्रीम और डाउन स्ट्रीम के एस एम ईज़ को इमीडिएट सपोर्ट दिया जाना चाहिए जिससे कि वो रेंट, एनर्जी और अपनी वाटर इनपुट जैसी नीड्स को मीट कर सकें। कंज्यूमर्स को जो है डायरेक्ट बेनिफिट दिया जाना चाहिए, जैसे कि अभी हम अभी गवर्नमेंट ने अनाउंस किया था पाँच सौ रुपये या एक हज़ार रुपये, इसको बढ़ा करके कम से कम तीन हज़ार करना चाहिए जिससे कि कैश इन हैंड रहे लोगों के, और जब कैश इन हैंड रहेगा तो डिमांड जो है इंक्रीज़ होगी। डिमांड के इंक्रीज़ होने से कहीं ना कहीं फूड सप्लाई चेन को स्टेबलाइज होने में मदद मिलेगी। तीसरी चीज़, जो भी क्लॉगिंग आ रही है वर्कर्स के मामले की, वर्कर्स की अगर बात करें तो गवर्नमेंट जो है cash for work scheme start कर सकती है जिससे कि फूड राशन वगैरह डिस्ट्रीब्यूट कर सकती है, सैनिटाइजेशन अपग्रेड कर सकती है होलसेल मार्केट का और वेट मार्केट का, जिससे कि जो एसेंशियल ऑपरेशंस हैं वो मेंटेन होते रहें और उसके अलावा जो आपका वर्कर, जो भी वर्कर्स हैं वो क्राइसिस के टाइम में भी मिलते रहें। देखिए, फूड डिस्ट्रीब्यूशन जो है प्राइवेट सेक्टर के लिए थ्रू ही ज़्यादा होता है। हमने देखा कि eighty, eighty percent, ninety five percent तक जो आपका फूड का डिस्ट्रीब्यूशन है प्राइवेट सेक्टर के हाथों में है। ऐसे में गवर्नमेंट को क्या करना होगा, गवर्नमेंट को जो है मॉनिटर करना होगा हॉट स्पॉट्स को, और जहाँ पे भी फूड इमरजेंसी डिस्ट्रीब्यूशन की ज़रूरत है वहाँ पे गवर्नमेंट को देना चाहिए। बाकी एरियाज़ में प्राइवेट सेक्टर अपना काम कर सकती है। तो गवर्नमेंट का काम है प्राइवेट सेक्टर को ऑगमेंट करना, प्राइवेट सप्लाई चेन्स को ऑगमेंट करना। शॉर्ट और मीडियम टर्म में गवर्नमेंट लॉजिस्टिक सर्विसेज को देखती, गवर्नमेंट को ये इंश्योर करना है कि जो लॉजिस्टिक सर्विस है वो आसानी से स्मूथली चलती रहे। ह्यूमन लॉजिस्टिक, जो भी हमारी लॉजिस्टिक कैपेसिटी है उसमें थोड़े से शॉर्टफॉल तो होंगे, बट गवर्नमेंट को जो है उसको ऑगमेंट करने की, इंप्रूव करने की ज़रूरत है। दूसरी चीज़ क्या है, गवर्नमेंट को मॉनिटर करना है होलसेल मार्केट को, रिटेल वेट मार्केट को, प्रोसेसिंग क्लस्टर्स को स्ट्रिक्टली मॉनिटर करना है और अपग्रेड करना है, रीडिज़ाइन करना है जिससे कि हेल्थ प्रैक्टिसेस इंप्रूव हो सके। एस एम ईज़ के पास इतनी कैपेसिटी नहीं है कि वो हाइजीन प्रैक्टिसेस अपने में इनकलकेट कर सकें, तो ऐसे में जो है गवर्नमेंट को एक गैप फिल करके मॉनिटरिंग करनी है और हाइजीन प्रैक्टिसेस गवर्नमेंट को अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी के रूप में इंट्रोड्यूस करनी होगी। तो एक क्लियर मैकेनिज्म होना चाहिए मॉनिटर करने का, हाइजीन प्रैक्टिसेस को इम्प्लीमेंट करने का और एनफोर्स करने का। फाइनली जो गवर्नमेंट को करना है वो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करने हैं एस एम ईज़ में, जिससे कि एस एम ईज़ अपनी हाइजीन प्रैक्टिसेस को चेंज कर सकें, बेटर साइट डिज़ाइन कर सके, मंडीज़ की बेटर साइट डिज़ाइनिंग करनी होगी। स्मॉल बिजनेस क्लस्टर डिस्ट्रिक्ट्स जो हैं वहाँ पे हेल्थ को एनहेंस करना होगा और जिससे कि वो एस एम ई जो है कॉम्पिटिटिव रह सकें। तो आई होप आपको ये आर्टिकल बहुत अच्छा लगा होगा और ये आपके बहुत सारी समस्याओं को सॉल्व करेगा। फूड देखिए बहुत जैसे पिछले बार आपका जो मेंस में क्वेश्चन आया था one one product one district से क्वेश्चन आया था, तो इसी तरह से फूड सप्लाई चेन पे भी क्वेश्चन आ सकता है और तो इसीलिए आपके लिए ये आंसर रेडी है, आप इसको अच्छे से बना के लिख लीजिएगा। तो आप बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। तो आज The Hindu में तीन आर्टिकल्स हमें पढ़ने हैं। पहला बैक होम वाला पढ़ना है एडिटोरियल से, दूसरा रिसर्च ये मल्टीलेटरलिज्म का जो आर्टिकल है ये हमें पढ़ना है, और तीसरा जो हमें पढ़ना है वो हमें war like state and bond to the rescue, ये तीन आर्टिकल्स हमें पढ़ने हैं। War like state and bond to the rescue, यहाँ से हम थर्ड वाला क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जहाँ पे हमने कौंसल बॉन्ड की बात की थी। और ये वाला जो क्वेश्चन है आप, ये जो आपका है resuscitating multilateralism with India's help, यहाँ से हम अपना सेकंड क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जहाँ पे हमने मल्टीलेटरलिज्म की बात की थी। उससे उसके अलावा बैक होम और देख लेते हैं, छोटा सा आर्टिकल है ये, तो इसको हम देख लेते हैं एक बार। तो ये आर्टिकल है आपका बैक होम। यहाँ पे जो है एक्सपाट्रिएट्स, मतलब हमारे जो इंडियंस बाकी जगह फंसे हुए हैं, विदेशों में फंसे हुए हैं, उनको वापस लाने की एक कवायद की जा रही है, उस पर ये आर्टिकल दिया हुआ है। तो जब हम अपने एक्सपाट्रिएट्स को वापस लेकर के आ रहे हैं तो हमें ये देखना होगा कि नया वेव इन्फेक्शन का ना हो। आपको मालूम होगा कि इंडिया में जितने भी इन्फेक्शन के केसेस हुए थे सारे इम्पोर्टेड केसेस थे। पहला इन्फेक्शन जो हमारा जनवरी थर्टीएथ में हुआ था वो एक स्टूडेंट को जो है केस ये कोविड पॉजिटिव पाया गया था, जिसको वुहान से हमने जो है वुहान से वापस इंडिया लेकर के आए थे। तो अब दो महीने के बाद जो भी इंडियंस स्टैंडर्ड हैं, मतलब फंसे हुए हैं पूरे विश्व में, उनको जो है वापस लाने की कोशिश की जा रही है। एयरक्राफ्ट्स और नेवल शिप्स चल दिए हैं और यहाँ से गवर्नमेंट ने कोऑर्डिनेट कर रखा है इस प्लान को, और इस इसके पूरा इस मिशन का नाम दिया गया है वंदे भारत मिशन। और इस मिशन को जो है क्लोजली कोऑर्डिनेट किया जा रहा है एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्ट्री के द्वारा, और ये जो है कुछ हफ्ते चलेगा। कुछ लोग जो है वापस आएंगे, ऑलमोस्ट जो जो भी जिनको जिन भी इंडियंस को वापस आना है उन्होंने अपने रजिस्ट्रेशन करा रखा है एम्बेसी से। अब ये एम्बेसीज कोऑर्डिनेट करेंगी लोगों को वापस लाने में। स्टैंडर्ड कौन कौन लोग हैं जो वहाँ फंसे हुए हैं, देखिए बहुत सारे हमारे बिजनेसमैन बिजनेस ट्रिप्स पे गए हुए थे और 22 मार्च पे वो लोग वापस नहीं आ पाए, तो उनको जो है वापस आने के लिए प्रॉब्लम हुई है। तो बिजनेस जो भी ट्रैवलर्स थे बिजनेस ट्रिप्स पे वो लोग फंसे हुए हैं। कुछ टूरिस्ट इंडिया से बाहर गए हुए थे, अगेन वो लोग फंसे हुए हैं, वो लोग वापस नहीं लौट पाए। और उसके अलावा कुछ इनकमिंग पैसे, उसके अलावा कुछ स्टूडेंट्स हैं जिनकी यूनिवर्सिटी हॉस्टल्स जो है बंद हो गए हैं और उनके पास अब प्रॉब्लम आ रही है कि वो रहें कहाँ। तो ये लोग काफ़ी जो है नीड में हैं और इसीलिए इनको वापस लाने की कवायद की जा रही है। और जो लोग वापस लौटने की उन्होंने जो भी लोग वापस आना चाह रहे हैं उसमें से प्रोफेशनल्स हैं, लेबरर्स हैं, जिनकी लॉस जॉब जो है छूट चुकी है इकोनॉमिक इम्पैक्ट की वजह से। टोटल जो एप्लीकेंट्स थे वो पाँच लाख से दस लाख के बीच में है। मतलब इंडियंस ने पाँच लाख से दस लाख इंडियंस ने इंडिया की अलग अलग एम्बेसीज में रजिस्टर कराया है कि उनको वापस इंडिया आना है। अब देखिए मिशन का जो टास्क होगा, पाँच लाख से अगर दस लाख लोग इवैक्यूएट करने हैं तो एक बहुत बड़ा मिशन हो गया ये। तो इसमें ये प्रायोरिटाइज करना होगा कि किसको वापस लाना है, कि कौन ले आएगा, ये प्रायोरिटी देनी होगी, क्योंकि इतनी हमारे पास कैपेसिटी नहीं है कि सभी दस लाख लोगों को हम इंडिया में रिपैट्रिएट कर सकें, मतलब वापस ला सकें। और केवल जिनके पास कंपेलिंग रीज़न है वापस लौटने का, जिनके पास एक स्ट्रॉन्ग रीज़न है वापस लौटने का, सिर्फ उनको ही लाया जाएगा। जैसे कि वो लोग जिनका वीज़ा एक्सपायर होने वाला है, या वो लोग जो डिपोर्ट किए जा सकते हैं, या फिर वो लोग जिनकी फैमिली इमरजेंसी है, या मेडिकल इश्यू है, प्रेगनेंसी है, या स्टूडेंट्स हैं जिनको एकोमोडेशन जिनकी ख़त्म हो चुकी है, उनको सबसे पहले आने दिया जाएगा। गवर्नमेंट ने स्ट्रिंजेंट कंडीशंस ले की हैं, जैसे कि जो भी लोग वापस आएंगे उनको मैंडेटरीली चौदह दिन के क्वारंटाइन में रहना होगा। उसके बाद ये लोग जो भी वापस आ रहे हैं इनको अपनी टिकट्स का अरेंजमेंट खुद करना होगा, और जब ये वापस आएंगे जो इनके ऊपर क्वारंटाइनिंग का खर्चा होगा ये भी इनको खुद पे करना पड़ेगा। इसके बावजूद जो भी लोग रिटर्न कर रहे हैं वो ज़रूर ग्रेटफुल होंगे गवर्नमेंट के एफर्ट्स के लिए। इंडिया के जो डिप्लोमेट्स हैं उन्होंने जो है इंडियंस के साथ जो भी हमारे इंडियंस थे फंसे हुए थे उनको इन्फॉर्म रखा था, ऑर्गेनाइज किया था फूड और शेल्टर इन लोगों के लिए। उसके अलावा नेवल और क्रू, नेवल और एयरलाइन क्रूज जो भी वापस लेकर के आएंगे वो लोग देखिए अपनी जान पे रिस्क का इन्फेक्शन, इन्फेक्शन की रिस्क उठाते हुए, अपनी खुद की रिस्क उठाते हुए इन लोगों को वापस लेकर के आएंगे। तो ऐसे में जो एफर्ट्स थे काफ़ी ज़्यादा हमारे डिप्लोमेटिक एफर्ट्स बहुत रहे हैं, हमारे डिप्लोमेट्स ने ऑन ग्राउंड बहुत काम किया है और लोगों को जो है फूड और ये शेल्टर प्रोवाइड कर किया है इंडियंस को। और <clears throat> साठ हज़ार के आसपास जो फॉरेन नेशनल्स हैं वो इंडिया से बाहर भी इवैक्यूएट किए गए थे लॉकडाउन के पीरियड में। अब गवर्नमेंट जो है लॉकडाउन से एग्जिट करने की कोशिश कर रही है। ऐसे में रिपैट्रिएशन मैन्यूवर जो होगा वो बहुत ज़रूरी है, जिससे कि सिस्टम हमारे पास बेटर हो कि दोबारा जो वेव है इन्फेक्शन की वो ना फैले, क्योंकि देखिए सत्रह मई को जो थर्ड लॉकडाउन है वो ख़त्म होने वाला है। ऐसे में जब हम रिपैट्रिएशन एफर्ट कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं सेकेंड वेव जो है इन्फेक्शन की फैल सकती है, तो यहाँ से हमें सावधान रहना है। क्वारंटाइनिंग फैसिलिटी बहुत ज़रूरी है, जिससे कि ये एक बड़े नंबर संख्या में इंडियंस जो वापस आ रहे हैं इनको जो है क्वारंटाइनिंग में रखा जा सके। तो होम क्वारंटाइनिंग नहीं की जाए बल्कि इंस्टीट्यूशनल क्वारंटाइनिंग की जाए, जिससे कि अगर कोई केस हो उसका कम्युनिटी स्प्रेड ना हो दोबारा। इंडिया के जो एक्सपेट्रिएट हैं उन उनको जो है काफ़ी ज़्यादा ये जो गवर्नमेंट की जो भी कवायद है इससे फ़ायदा तो होगा, क्योंकि वहाँ पे भी ये फंसे हुए थे। और अगर हम गल्फ़ की बात करें, स्पेसिफिकली वेस्ट एशिया की बात करें, तो यहाँ पे इंडिया के एक्सपेट्रिएट का को जो है लौटना एक मजबूरी हो गई थी, क्योंकि इनकी कंपनीज जो है लॉस में जाने की वजह से इनकी जॉब्स छूटने लगी हैं, तो एक मजबूरी है और मजबूरी में ये लोग वापस आ रहे हैं।
इन, ये लोग काफ़ी कंट्रीब्यूट भी करते हैं इंडिया की एक, एक सबसे बड़ी बात है इंडिया के सॉफ्ट पावर में इनका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन होता है। तो ऐसे में इनको वापस लाना एक खुशी की बात है, बट हमें सावधान भी रहना होगा। जैसे कि अगर हम लेसन लर्न करें, स्पेनिश फ्लूज़ की बात करें, तो हमारा जब स्पेनिश फ्लू हुआ था 1914 में, तो वहाँ पर जो एक पहला वेव हुआ था इन्फेक्शन का, उसमें जो है स्ट्रिंजेंट लॉकडाउन के मेजर्स लगाए गए थे। फिर थोड़े देर के दिनों के बाद वो रिलैक्स कर दिया गया था। रिलैक्स करने के बाद सेकेंड वेव हुआ और सबसे ज़्यादा लोग जो है सेकेंड वेव में मरे थे। तो हमें सावधान रहना है कि फर्स्ट वेव तो हमने जो है लॉकडाउन की स्थिति में स्पेंड कर लिया, सेकेंड वेव ना हो, क्योंकि अगर सेकेंड वेव होता है तो सबसे ज़्यादा जो डेथ होगी वो सेकेंड वेव से ही आएगी। आ, क्योंकि कहीं ना कहीं लॉकडाउन्स की वजह से, और न केवल इंडिया में बल्कि पूरे विश्व में लोग अब खींच गए हैं। तो ऐसे में जैसे ही लॉकडाउन खुलेगा तो वैसे ही लोग जो है घुलने मिलने लगेंगे। एक एग्जाम्पल हम देख चुके हैं कैसे जो ड्रिंकिंग वाली जो अल्कोहल की फैसिलिटीज़ पे देखा गया था कि सोशल डिस्टेंसिंग लोगों ने मेंटेन नहीं की। तो याद रखिएगा कि लॉकडाउन को खोलना, गवर्नमेंट लॉकडाउन खोल रही है, कोविड नाइन्टीन जो है लॉकडाउन को नहीं खोल रहा है। कोविड नाइन्टीन ने अभी भी अपनी गिरफ्त को कमज़ोर नहीं किया है, तो हमारी सावधानी ही हमें बचा सकती है। नेक्स्ट हमें देखना है multi resuscitating multilateralism with India's help. तो इंडिया की हेल्प से, इंडिया की मदद से हम मल्टीलेटरलिज्म को कैसे आ, सही कर सकते हैं। अब देखिए, कोरोना वायरस की पैंडमिक की वजह से बहुत डिवास्टेशन हुआ है। स्पेसिफिकली यहाँ पे जो एक सबसे बड़ी ट्रेजेडी है वो मल्टीलेटरलिज्म की ट्रेजेडी हुई है। अब इसका फर्दर स्प्रेड होने के, के लिए हमें इफ़ेक्टिव मेडिकल ट्रीटमेंट बनाने होंगे और रिसेशन को हमें कर्टेल करना होगा और इसके लिए कॉपरेशन की ज़रूरी ज़रूरत पड़ेगी नेशंस के बीच में। बट सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, मल्टीलेटरलिज्म आज के टाइम में सबसे वीक है और आज से पहले इतनी वीकनेस हमने मल्टीलेटरल एरियाज़ में नहीं देखी थी। जब तक इस फंडामेंटल प्रॉब्लम को नहीं सॉल्व किया जाएगा, कोई भी मीनिंगफुल फिक्स इसमें पॉसिबल है ही नहीं। अब इसमें हम अगर इंडिया के रोल की बात करें तो इंडिया बहुत ही बहुत यूनिक पोजीशन है। इंडिया एक यूनिक पोजीशन में है जहां से वो मल्टीलेटरलिज्म में नई सांस, नई ऊर्जा भर सकती है। रिसक्टेटिंग का मतलब आपको पता होगा कि किसी को, को किसी के अंदर नई जान डाल देना, ठीक है, उसको रिसक्टेट कहा जाता है। तो इंडिया जो है ऐसा मल्टीलेटरलिज्म के केस में कर सकती है। देखिए, न्यू दिल्ली मतलब इंडिया, उसके इंडिया के बाकी पार्टनर्स के साथ, जैसे कि आपका फ्रांस हो गया, जर्मनी हो गया, इन सब के साथ मिलके लीडरशिप पोजीशन को अज्यूम कर सकती है और ट्रांसनेशनल कॉपरेशन को बढ़ावा दे सकती है। चाइना, अभी देखिए प्रॉब्लम क्या है, चाइना के पास जो है क्राइसिस ऑफ क्रेडिबिलिटी है, लोग जो है चाइना पे ट्रस्ट नहीं कर रहे। हालांकि चाइना बहुत क्लोजली इंटीग्रेटेड है सप्लाई चेन से, लोग वहाँ से चीज़ें खरीदेंगे, हो सकता है इकोनॉमिक बेनिफिट चाइना को मिले, बट लॉन्ग टर्म में जो एक बहुत बड़ा लॉस हुआ है ट्रस्ट का, जिसको चाइना आसानी से गेन नहीं कर पाएगी। और दूसरी बात, अगर हम उसकी इसकी बात करें, यूएसए की बात करें, तो यूएसए अपनी अब समस्याओं से जूझ रहा है। <clears throat> ऐसे में इंडिया क्या कर सकती है, मीडिएशन का काम कर सकती है। और इंडिया जो है बीजिंग की यूनिलेटरल रिविजनिज्म को कम कर सकती है और सोशलाइजेशन का जो ग्रेजुअल सोशलाइजेशन है चाइना का उसको कम करके इंटरनेशनल सिस्टम को एक जो है बैलेंसिंग आउट वाली सिचुएशन इंडिया दे सकती है, बैलेंसिंग आउट कर सकती है। अब इंडिया पैंडमिक की वजह से मल्टीलेटरलिज्म पे खतरा क्यों आया है? पहली चीज़ है कि डब्ल्यू टी ओ के तीन फंक्शंस होते हैं, नेगोशिएशन का, ट्रेड ट्रेड डिस्प्यूट सेटलमेंट का और ट्रांसपेरेंसी का। और ये तीनों फंक्शंस ही हमने देखा था कि डब्ल्यू टी ओ के ये तीनों फंक्शन सही से काम नहीं करे हैं। और ये डब्ल्यू उसके अलावा अगर हम डब्ल्यू एच ओ दूसरा जो इंस्टीट्यूशन है हेल्थ के लिए सबसे प्रीमियर इंस्टीट्यूशन है, उसकी भी क्रेडिबिलिटी पे एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क खड़ा हुआ है। तो इन सब की डब्ल्यू टी ओ का भी जंक हो जाना, डब्ल्यू एच ओ का भी जो है उनकी क्रेडिबिलिटी पे क्वेश्चन मार्क उठना, ये सब चीज़ें हमारी जो मल्टीलेटरलिज्म है उसको एकदम लोएस्ट पॉइंट पे लेकर जाती है। देखिए मल्टीलेटरलिज्म ये पहले से ही था, देखिए फॉल्ट लाइंस पहले ही थी, पैंडेमिक ने बस इन फॉल्ट लाइंस को जो है डीपन कर दिया है और ओपन कर दिया है। मल्टीलेटरलिज्म अपनी करंट फॉर्म में इनकैपेबल है और इस सिस्टम का जो है मिसयूज़ किया जा सकता है सिस्टमिक राइवल्स के द्वारा, जैसे कि यूएसए और चाइना करते आ रहे हैं। आज से नहीं, दो साल पहले से ही हमने इनका ट्रेड वॉर देखा है। तो अभी जो फ़िलहाल का मल्टीलेटरलिज्म है इसमें जो है कुछ कंट्रीज़ को ज़्यादा पावर है और इसी वजह से सिस्टमिक राइवल्स जो है मिसयूज़ कर सकते हैं मल्टीलेटरलिज्म का। दूसरी चीज़ क्या है, एक जो असम्पशन था, मतलब मल्टीलेटरलिज्म, अगर हम प्रेजेंट डे मल्टीलेटरलिज्म की बात करें तो ये वर्ल्ड वॉर टू के बाद बनाया गया था और यहाँ का जो अंडरपिनिंग असम्पशन है, जो बेसिक फाउंडेशन है, वो ये थी कि पीस और प्रॉस्पेरिटी एक साथ काम करते हैं। तो यहाँ पे जो है ये फंडामेंटल एजम्पशन में ही प्रॉब्लम आ गई है। कुछ लाइक माइंडेड और कॉमनली हेल्ड पर्पसेस थे कि इकोनॉमिक इंटीग्रेशन को बढ़ाया जाए जिससे कि प्रॉस्पेरिटी शेयर की जा सके। जब प्रॉस्पेरिटी शेयर होगी तो हमारी जो एफिनिटीज़ होंगी वो कर, वो हम जो है क्लोज आएंगे और क्लोजनेस होने की वजह से जो है पीस क्रिएट होगी। बट हमने ये देखा था कि फंडामेंटली डिफरेंट जो डोमेस्टिक सिस्टम्स होते हैं गवर्नेंस के, वो इस मल्टीलेटरल ऑर्डर में इकोनॉमिकली इंटीग्रेट तो हो जाते हैं बट पीस जो है फिर भी पॉसिबल नहीं होती। अब जैसे जो भी मल्टीलेटरल इंस्टीट्यूशन है वो ऐसे वर्ल्ड के लिए नहीं बने थे जहाँ पे जो इंटरडिपेंडेंस की टाइज़ हैं जिनसे वेलबींग जो है सबकी सपोर्ट बढ़नी थी, उसको जो है वेपनाइज किया जा रहा है नेशनलिस्टिक गेन के लिए, जैसे कि चाइना करता हुआ नज़र आ रहा है। अब देखिए उसने इकोनॉमिक टाई तो काफ़ी जो है स्ट्रॉन्ग कर ली 1960 से लेकर के आज तक, पर वो इसका मिसयूज़ करके अपनी जो है कंट्री का गेन करने की कोशिश कर रहा है। तो ये फंडामेंटल एजम्पशन ही हमारा गलत हो गया, क्योंकि हमने सोचा था कि अगर प्रॉस्पेरिटी होगी तो पीस अपने आप आ जाएगी, बट ऐसा नहीं हुआ है। प्रॉस्पेरिटी होने के बावजूद जो है पीस नहीं आ रही है और प्रॉस्पेरिटी और इंटीग्रेशन का ये जो मिसयूज़ किया जा रहा है कुछ कंट्रीज़ के द्वारा, जिससे कि वो जो है नेशनलिस्टिक गेन के लिए सप्लाई चेन्स को जो है यूज़ कर सकें, एक्सप्लॉइट कर सकें।
अब ऐसा जो है हमने देखा था बहुत सारी कंट्रीज़ के द्वारा किया जाता है, चाइना के द्वारा स्पेसिफिकली, जैसे कि फोर्स टेक्नोलॉजी रिक्वायरमेंट है चाइना के अंदर, मतलब वहाँ पे आईपीआर रिजीम ऐसा है कि अगर आपको चाइना के अंदर कुछ बिल्ड करना है तो आपको टेक्नोलॉजी वहाँ पे शेयर करनी होगी, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स वहाँ पे इतने फेयर नहीं हैं। तो इससे चाइना को अनफेयर ट्रेड एडवांटेज मिला और इससे जो है अल्टीमेटली इसने वेपनाइज करके अपने नेशनलिस्टिक गोल्स को फर्दर करने की कोशिश कहीं ना कहीं चाइना ने की है। इसी तरह से जब एक मल्टीलेटरल वर्ल्ड ऑर्डर होता है तो ऐसे में कॉपरेशन बढ़ जाना चाहिए। बट अभी हमने क्राइसिस के टाइम क्या देखा, कंट्रीज़ ने जो एसेंशियल कमोडिटीज़ थी उनके जैसे कि मास्क हो गया, सैनिटाइजर्स हो गया, उन सब पे के एक्सपोर्ट पे बैन लगा दिए थे। अब देखिए इनेविटेबल तो नहीं था क्योंकि सबके पास जो है लिमिटेड स्टॉक होते हैं और सभी कंट्रीज़ चाहती हैं कि वो अपनी, अपने नागरिकों को सुरक्षित करें। तो ऐसे में फिर मल्टीलेटरल जो वर्ल्ड ऑर्डर था वो अपने आप ही फॉल डाउन कर जाता है, ब्रेक डाउन कर जाता है। तो ये शॉर्टेजेस हैं कुछ। अब चाइना ने क्या किया कि प्रोडक्ट्स को सेल करना, करने की एक कवायद शुरू की थी, बट वहाँ से भी चाइना, चाइना ने काफ़ी मतलब अपनी जो है डिप्लोमेसी करी है। कोरोना वायरस डिप्लोमेसी की बात करें जहाँ पे इसने जो है टेस्ट किट्स प्रोवाइड की और आप जो फेस मास्क प्रोवाइड किए, बट चाइना का जो बिहेवियर था वो काफ़ी इररिस्पॉन्सिबल था। जैसे कि ऑस्ट्रेलिया ने इंडिकेट किया था कि वो एक इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेशन करेगा चाइना के अर्ली हैंडलिंग ऑफ एपिडेमिक के बेसिस पे, और चाइना ने क्या किया, चाइना ने फिर इसको धमकी दी कि अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको इकोनॉमिक कॉन्सिक्वेंसेस फेस करने पड़ेंगे। तो कहीं ना कहीं एक डेंजर था चाइना की तरफ से, डेंजर इमर्ज हुआ है। पहली चीज़ तो हम काफ़ी डिपेंडेंट हैं चाइना के ऊपर, हम सिर्फ इंडिया नहीं बाकी कंट्रीज़ भी। उसके बाद दूसरी चीज़ क्या है, जो चाइना से गुड्स आ रहे हैं वो सब स्टैंडर्ड क्वांटिटी क्वालिटी के होते हैं। जैसा कि टेस्टिंग किट्स की बात हो गई, फॉल्टी इक्विपमेंट की बात हो गई, और बहुत सारी कंट्रीज़ ने इस इशू को रेज़ किया है। जब इंडिया ने टेस्टिंग किट्स की इशू को रेज़ किया तो चाइना ने इस अपने हमारी इस शिकायत को इररिस्पॉन्सिबल बिहेवियर के का टर्म दिया था। तो ऐसे में कहीं ना कहीं इस बैकग्राउंड में बार बार हमें ये देखना होगा कि मल्टीलेटरलिज्म का जो एक कॉल है वो हॉलो रह जाती है और हमें जो है मल्टीलेटरलिज्म को रिफॉर्म करना होगा। तो मल्टीलेटरलिज्म को रिफॉर्म करने के लिए रूल बेस्ड सिस्टम जो है कभी भी सफिशिएंट नहीं होगा। हमको जो है इशू गोल का और वैल्यूज़ का अंडरलाइन जो इशू है वो देखना पड़ेगा कि हम मल्टीलेटरलिज्म कर क्यों रहे हैं और क्या वैल्यू हम जो है अचीव करना चाहते हैं मल्टीलेटरलिज्म के थ्रू। तो ये चीज़ है, जब हमारी फंडामेंटल्स ही सही नहीं होंगे ना तो हमारा कब कोई भी रिजल्ट सही हो ही नहीं सकता। तो हमें फंडामेंटल्स को जो है स्ट्रॉन्ग करना है। पहली चीज़ क्या है, हमें रीअश्योर करना होगा पॉलिसीज़ जो है इससे कमिटमेंट बढ़े और हमारा जो है मल्टीलेटरलिज्म ट्रू सेंस में मल्टीलेटरलिज्म हो। भाईचारे की भावना बढ़नी चाहिए, सबको इक्वल जो है सीट दी जानी चाहिए नेगोशिएटिंग टेबल पर किसी का भी जो है ज़्यादा, किसी को भी ज़्यादा जो है इंपॉर्टेंस ना दी जाए, तभी मल्टीलेटरलिज्म वर्क कर सकता है। नहीं तो क्या होगा, कुछ जो है कंट्रीज़ की दादागिरी चलेगी, जैसे ही अभी के ऑर्डर में चलती है। यूएसए की दादागिरी चलती है कुछ कंट्रीज़ के ऊपर, कुछ कंट्रीज़ के ऊपर चाइना की दादागिरी चलती है। तो इसको कम करने के लिए हमें क्या करना होगा, अपनी ग्लोबल सप्लाई चेन्स को स्ट्रेंथन करना होगा और ग्लोबल स्टेबिलिटी को इंश्योर करना होगा, और जिससे कि पीस और प्रॉस्पेरिटी बढ़ सके। दूसरी चीज़, हमें जो है स्ट्रैटेजिक डीकपलिंग करनी होगी और इसको जो है कॉपरेशन के थ्रू ही, लाइक कंट्रीज़ के, लाइक माइंडेड कंट्रीज़ के कॉपरेशन के थ्रू ही किया जा सकता है। अब देखिए कुछ हमारी जो स्ट्रैटेजिक गुड्स होते हैं जो आ, मतलब हमें अपने सेल्फ सफिशिएंसी उन गुड्स में लानी होगी, जैसे कि फार्मास्यूटिकल हेल्थ इंडस्ट्री हो गई। अभी हमने देखा था कि जो चाइना है, चाइना सेवेंटी परसेंट जो एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स हैं, एपीआईज हैं, वो एक्सपोर्ट करती है। अब हमारी फार्मा इंडस्ट्री बिना एपीआई को परचेज़ किए वर्क नहीं कर सकती, क्योंकि ये हमारे इनपुट है। अब यहाँ पे हमें स्ट्रैटेजिक डीकपलिंग करनी होगी धीरे धीरे। ये चीज़ें जो हमारी एपीआईज़ हैं या कोई भी स्ट्रैटेजिक गुड है, उसकी मैन्युफैक्चरिंग हमें चाइना से हटानी होगी और धीरे धीरे बाकी कंट्रीज़ के कॉपरेशन के बाद धीरे धीरे अपने यहाँ पे सेल्फ रिलायंस इन चीज़ों में लानी होगी। ये देखिए रातों रात नहीं हो पाएगा और इससे जो है कंसिडरेबल डिसरप्शन होगा ग्लोबल वैल्यू सब चेन का। बट इससे जो है ग्लोबल इकोनॉमिक जो आपका श्रिंकेज भी हो सकता है, जीडीपी श्रिंक हो सकती है एक वर्ल्ड की, बट लॉन्ग टर्म में वर्ल्ड ज़्यादा सिक्योर हो जाएगी, एटलीस्ट हम जो है सिक्योर हो जाएंगे। तीसरी चीज़ हमें क्या करनी होगी, ये रिकॉग्नाइज करो करना होगा कि डीकपलिंग के लिए कॉपरेशन बहुत ज़रूरी है मेंबर्स का, और कुछ मेंबर्स को डिस्टेंस करना होगा। स्पेसिफिकली चाइना की बात की जा रही है यहाँ पे, चाइना की डिस्टेंसिंग करनी होगी, बट डिस्टेंसिंग बहुत ध्यान से करनी होगी जिससे कि चाइना को ऐसा ना लगे कि उसको आइसोलेट किया जा रहा है। क्योंकि देखिए चाइना का अब इतना ज़्यादा चाइना जो है लिंक्ड है सप्लाई, ग्लोबल सप्लाई चेन में कि वो एक उसके पास इतनी कैपेबिलिटी है कि वो बाकी कंट्रीज़ की सप्लाई चेन्स को डिसरप्ट कर सकती है और बहुत ज़्यादा इकोनॉमिक लॉसेस जो है कंट्रीज़ पे दे दिखा सकती है, डाल सकती है। तो ये चीज़ें हमें पैंडमिक के टाइम भी काफ़ी क्लियर हो गई हैं। अभी अच्छा मौका है कि हम डीकपलिंग कर लें और लाइक माइंडेड कंट्रीज़ के साथ एक जो है कोएलिशन फॉर्म करें, जिससे कि हमारी जो कोई भी कंडीशन ऑफ वॉर आती है या कोई भी कंडीशन ऑफ इमरजेंसी आती है, हमें जो है बाकी कंट्रीज़ के ऊपर रिलायंट ना रहना पड़े। अब इसमें इंडिया का क्या रोल हो सकता है, यहाँ पे देखिए करंट जो क्राइसिस है मल्टीलेटरलिज्म में, इसका जो है इंडिया के लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि हम एक प्लूरलिस्टिक डेमोक्रेसी हैं और लिबरलिज्म हमारा जो काफ़ी एक बड़ा वैल्यू है जिसको वेस्ट के द्वारा काफ़ी अंडरएस्टिमेट किया गया है। इंडिया में एक जो है ग्लोबल वैल्यू चेन के का एंट्रेंचमेंट हमेशा से देखा गया है और धीरे धीरे जैसे जैसे वेस्ट जो है डीकपलिंग करने की कोशिश करेगा चाइना से, ऐसे में वो इंडिया की तरफ का देखना शुरू करेगा। इस अपॉर्चुनिटी को हमें यूज़ करने के लिए कुछ ग्लोबल पब्लिक गुड्स को बनाना होगा और कॉपरेशन करना होगा कुछ लाइक माइंडेड कंट्रीज़ के साथ, जैसे कि हमने एग्जांपल दिया था फ्रांस और जर्मनी का। यहाँ पे इंडिया को क्लोजली वर्क करना होगा अलायंस फॉर मल्टीलेटरलिज्म के साथ। ये आज आपका होमवर्क है, ये आपको देखना है। ये बता देते हैं कि जर्मनी और फ्रांस ने मिलकर के 40 कंट्रीज़ के साथ एक अलायंस फॉर्म की थी फरवरी 2020 में, जिसका नाम है अलायंस फॉर मल्टीलेटरलिज्म। तो हम अलायंस फॉर मल्टीलेटरलिज्म जैसे फोरम का फ़ायदा उठा सकते हैं और यहाँ पे हम एक लीडिंग रोल प्ले कर सकते हैं। साथ काम करने में डेवलप्ड कंट्री और डेवलपिंग कंट्री जब साथ काम करेंगी तो ऐसे में इंडिया की जो वॉइस है वो तेज़ हो जाएगी और हमें एक ग्लोबल प्लेटफॉर्म में अपनी बात कहने का मौका मिल पाएगा। <clears throat> इमीडिएट गेन्स के बियॉन्ड हमारे पास जो है ग्रेटर रोल होगा इंडिया के लिए। जैसे कि चेरनोबल के बाद देखिए ग्लोबल जो पब्लिक ओपिनियन थी उसमें जो है कहीं ना कहीं कॉम्पिटेंस के का जो फेथ था, कॉम्पिटेंस की बात थी वो पीछे रह गई है और कहीं ना कहीं जो चाइना है, चाइना का जो रोल है वो काफ़ी बढ़ता हुआ नज़र आया है। बट कोविड नाइन्टीन ने चाइना के जो मेलिफिसेंस है, मतलब चाइना का जो एक बेकार रवैया है और ओपेकनेस है, उसको जो है दुनिया के सामने उजागर कर दिया है। चाइना इकोनॉमिकली बहुत जल्दी रिकवर कर लेगा क्योंकि यहाँ पे इसके पास मिलिट्री स्ट्रेंथ भी है और इसके पास जो है रिलायबल पार्टनर की भी स्ट्रेंथ इसने वो इसके पास देखिए ग्लोबल सप्लाई चेन में जो है वर्क करने की भी स्ट्रेंथ है, बट एक रिलायबल पार्टनर वाली जो भूमिका थी इसको इसने लूज़ कर दिया है। चाहे अब चाइना कुछ भी कर ले, कितनी भी डिप्लोमेसी कर ले, कितना भी एड दे ले, पर कभी भी जो चाइना की सॉफ्ट पावर है ना वो आसानी से रिकवर नहीं कर पाएगी इस ट्रस्ट डेफिसिट को। जब भी एक बार ट्रस्ट टूट जाता है तो ट्रस्ट को मेंटेन करना बहुत मुश्किल होता है और चाइना वैसे भी बहुत ज़्यादा ट्रस्ट डेफिसिट को फेस करती थी तियानमेन स्क्वायर के बाद। वहाँ पे डेमोक्रेसी नहीं है, वहाँ से चीज़ें जो है सा, सामने नहीं आती हैं, दुनिया वहाँ पे प्रेस फ्रीडम नहीं है, तो हमें नहीं पता चलता कि चाइना में चल क्या रहा है। और ऐसे में जब चाइना से इमर्ज होने वाली डिजीज़ेस वर्ल्ड में में काफ़ी ज़्यादा टॉल ले जाती हैं, तो ऐसे में वर्ल्ड का जो एक डिपेंडेंसी होगी, सारी दुनिया कोशिश करेगी कि चाइना के ऊपर डिपेंडेंसी कम करें। तो ऐसे में जो है धीरे धीरे डीकपलिंग की जाएगी कंट्रीज़ के द्वारा और ऐसे में जो है चाइना को आइसोलेट करने की जगह धीरे धीरे ये काम किया जाएगा जिससे कि चाइना को ये ना लगे कि उसको आइसोलेट किया जा रहा है। अगर चाइना को आइसोलेशन फील होता है तो तुरंत वो जो है अपने सप्लाई चेन का फ़ायदा उठा के स्ट्रैटेजिक जो है अटैक्स करनी शुरू कर देगी। तो ऐसे में जो है हमें काफ़ी सावधानी से काम करना होगा और हमें जो है इंडिया क्या कर सकती है, इंडिया कोएलिशन का को लीड कर सकती है जिससे कि ट्रस्ट डेफिसिट को ब्रिज किया जा सके, इंसेंटिव वगैरह दिए जा सके, सैंक्शंस वगैरह बीजिंग पे लगाए जा सकें, जिससे कि बीजिंग को एक सोशलाइजेशन जो हो वो इंटरनेशनल रूल्स और सिस्टम्स का हो।
हमने ये देखा है crime time and again China जो है इंटरनेशनल रूल्स को अबाइड नहीं करती है और इंटरनेशनल रेगुलेशंस को फॉलो नहीं करती है। तो ऐसे में एक साथ मिलकर प्रेशर डालना होगा कि चाइना इंटरनेशनल रूल्स और रेगुलेशंस को फॉलो करे और इसमें इंडिया जो है नेगोशिएटिंग की रोल निभा सकती है, क्योंकि इंडिया एक बहुत बड़ी इम्पोर्टर है चाइनीज़ गुड्स की। तो इंडिया भी जो है इकोनॉमिक डिप्लोमेसी का पार्ट खेल करके चाइना को यहाँ पे सैंक्शंस वगैरह लगा करके, इंसेंटिव्स वगैरह दे करके चाइना के ऊपर जो इंटरनेशनल रूल प्लेइंग ऑर्डर को एनफोर्स कर सकती है। लॉन्ग टर्म में जो है मल्टीपोलैरिटी काफ़ी इंपॉर्टेंट होगी, इससे सस्टेनेबल फ्यूचर बन सकेगा और मल्टीलेटरलिज्म की जो डिबेट है वो बढ़नी चाहिए, न केवल स्कॉलर्स में बल्कि प्रैक्टिशनर्स में भी। और ऐसे में जो है इंडिया को एक स्ट्रॉन्गर टेबल दी जानी चाहिए, क्योंकि इंडिया मल्टीलेटरल सोसाइटी के हक में शुरू से ही थी। चाहे वो कोल्ड वॉर की बात हो, चाहे वो जब से इंडिपेंडेंट हम हुए हैं, हमारा एक ही सीन रहा है कि हम जो है सभी कंट्रीज़ के साथ साथ मिलके काम करने की कोशिश करते हैं। तो ये इंडिया का इसलिए यूनिक रोल रहेगा मल्टीलेटरल वर्ल्ड ऑर्डर में। नेक्स्ट हमें देखना है warlike state and a born to the rescue. तो देखिए अभी जो कंडीशन है ना, किसी भी युद्ध से कम नहीं है, बस डिफरेंस इतना है कि हमारी जो एनिमी है वो हमें दिखाई भी नहीं दे रही है, छोटी सी एनिमी है और सभी पे इक्वल जो है मार कर रही है। फाइनेंस मिनिस्टर और गवर्नर्स ने बार बार ये कहा है कि स्टिमुलस को दिया जा, फॉर्मर फाइनेंस मिनिस्टर्स और गवर्नर्स ने एक बड़े स्टिमुलस की डिमांड की है। बट देखिए स्टिमुलस की अगर हम बात करें ना, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की जो स्पेंडिंग है वो कैपेसिटी है वो काफ़ी लिमिटेड है। अब ऑस्टेरिटी मेजर और रीएलोकेशन हमें जो है डेफिनेटली रेवेन्यू रिसिप्ट हमारा ऑलरेडी बहुत हाई है, रेवेन्यू रिसिप्ट ऑलरेडी बहुत गिरेगा, सॉरी हाई नहीं गिरेगा, तो ऐसे में हम स्टिमुलस दें कहाँ से? डिमांड तो सब कर रहे हैं कि स्टिमुलस दीजिए, बट स्टिमुलस दे कहाँ से? हमारे पास रेवेन्यू ही नहीं है, हमारे पास रिसिप्ट ही नहीं है। जब सारा कंट्री लॉकडाउन में पड़ा है और आप देखिए अप्रैल से हमारा जो है न्यू फाइनेंशियल ईयर शुरू हो गया था, अप्रैल में दो महीने जो शुरू किए हैं यहाँ से कोई भी रेवेन्यू रिसिप्ट हमारे बहुत सूख गए हैं। तो ऐसे में हम रेवेन्यू रिसिप्ट कम होने की वजह से अगर हम फिस्कल स्टिमुलस देना भी चाहें तो दे कहाँ से? तो ये बड़ा क्वेश्चन है हमारे सामने। इंडिया का जो प्रोजेक्टेड डेफिसिट है ना वो 7.96 लाख करोड़ का है, तो इतना बड़ा डेफिसिट था इवन बिफोर कोविड। कोविड के बाद जो डेफिसिट है वो बहुत ज़्यादा स्काई रॉकेट कर जाएगा। ऑफ उसके अलावा हमारी जो off balance sheet borrowing one से टू परसेंट ऑफ जीडीपी तक की थी, और इसका जो है क्वेश्चन किया जा रहा था कि इतनी बड़ी आपने ऑफ बैलेंस शीट बोरोइंग की रखी की, की हुई है। ऐसे में हमने जो है इनको जो है टारगेट किया था कि 2.1 लाख करोड़ का हम डिसइन्वेस्टमेंट करेंगे और यहाँ से हम रेवेन्यूज जनरेट करेंगे। अब फाइनेंशियल डेफिसिट जो है ग्रो करेगा काफ़ी बड़े मार्जिन से, क्योंकि रेवेन्यू हमारे श्रिंक कर रहे हैं, डिप्रेशन आने वाला है। ऐसे में हम कि कैसे डिसइन्वेस्टमेंट भी नहीं कर पाएंगे। डिसइन्वेस्टमेंट अगर करेंगे भी तो कौड़ियों के दाम पे वो डिसइन्वेस्टमेंट होगा। तो ना तो हम डिसइन्वेस्टमेंट से इनकम जनरेट कर पा रहे हैं, ना हमारे रेवेन्यू रिसिप्ट आ रहे हैं, और हमारी ऑलरेडी जो डेफिसिट था वो बजट में भी हाई था और पिछले साल भी हाई था। ऐसे में हम एक बड़ा फिस्कल स्टिमुलस कैसे डिज़ाइन करके दें, ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन हो जाता है।
अब देखिए जो भी एक्सपेंडिचर प्लान थे ना उसके बियॉन्ड जो गवर्नमेंट को कहा जा रहा है कि आप पाँच लाख से छः लाख करोड़ और स्पेंड कीजिए। अब फाइनेंस मिनिस्ट्री पहले ही कह चुकी है कि वो अपनी जो बजटेड बोरोइंग लिमिट्स है उसको एक्सीड नहीं करना चाहता। ऐसे में जो स्टिमुलस प्रोवाइड किया जाएगा, जो भी प्रोवाइड किया गया था एक लाख करोड़ का, वो काफ़ी कम था क्योंकि हमें फिगर चाहिए पाँच से छः लाख करोड़ की। तो ये जो है हमारे लिए सफिशेंट नहीं है, इकोनॉमी के लिए ये जो वैल्यू है ये सफिशेंट नहीं है। इसी तरह से आरबीआई ने काफ़ी सारी स्कीम शुरू करी, तो आरबीआई की जो भी स्कीम थी वो डिपेंड करती है कि लोग जो बैंक्स हैं वो रिस्क कैपिटल देंगे या नहीं। तो आरबीआई का जो भी स्टिमुलस था वो डिपेंड करेगा बैंकिंग की, बैंकों की रिस्क टेकिंग कैपेबिलिटी के ऊपर। तो ऐसे में दोनों ने काफ़ी टाइम जो है कोशिश की है, बैंक की स्पेशली आरबीआई की बात करें तो आरबीआई ने काफ़ी कोशिश की है कि वो बैंक्स को नज करे कि वो लेंडिंग कर सकें, बट लैंडिंग जो है ऑन ग्राउंड प्रैक्टिकली जो है वो ऑन ग्राउंड लैंडिंग में कन्वर्ट नहीं हुई। तो सिक्सटी परसेंट जो हमारा इंक्रीज़ किया आरबीआई ने base ways and means limit state के लिए, ये एक welcome move है और बहुत सारे स्टेट्स ने ऑलरेडी डबल इस लिमिट को डबल करने की मांग की है क्योंकि उनके पास बहुत शॉर्टेजेस हो रहे हैं इनडायरेक्ट टैक्स कलेक्शन में और जीएसटी हमारा जो है काफ़ी शॉर्ट है, फ्यूल और लिक्विड दोनों पे जो है शॉर्टेज नोटिस की गई थी। तो गवर्नमेंट इसीलिए ये देखना होगा कि अब फर्दर जो है हम कहाँ से पैसा लाएं। तो ऐसे में हम अगर एक बात करें, जैसे पॉलिटिशियन और एपिडेमियोलॉजिस्ट दोनों ने ये इसको करंट सिचुएशन को वॉर से जो है मेजर किया है, वॉर से इक्वेट किया है। तो ऐसे में हम जो है पिछले वॉर के एक एग्जांपल लेकर के और वहाँ से हम थोड़ा सा इस, अपना बजट को सही करने की कोशिश कर सकते हैं या फिर मनी जनरेट करने की कोशिश कर सकते हैं। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के टाइम कौंसल बॉन्ड जो है इश्यू किए गए थे और ब्रिटिश गवर्नमेंट ने एक सेंचुरी के बाद, मतलब ऑलमोस्ट 2014 में, देखिए 1914 में कौंसल बॉन्ड जो है इश्यू किए गए थे, 2014 में गवर्नमेंट ऑफ यूके की गवर्नमेंट ने इन बॉन्ड्स को पे करना शुरू कर दिया था। टेन परसेंट टोटल आउटस्टैंडिंग जो बॉन्ड डेट था वो पे कर दिया था और इंटरेस्ट जो है पाँच परसेंट दिया गया। अब आप देखिए सौ साल का पाँच परसेंट इंटरेस्ट कितना ज़्यादा बेनिफिट हुआ होगा बॉन्ड होल्डर को। तो ये जो है सिटीजन्स को पहले साल जब ये बॉन्ड इश्यू किए गए थे उन्नीस सौ सत्रह में, तब कहा गया था लोगों से कि एडवर्टाइजमेंट इनका ऐसे किया गया था कि देखिए अगर आप युद्ध नहीं लड़ सकते हैं तो आप अपनी कंट्री को मदद कर सकते हैं, पाँच परसेंट के हम इंटरेस्ट देंगे आपको और आप जो है हमारे बॉन्ड्स में इन्वेस्टमेंट कीजिए। एक्सचेकर के जो बॉन्ड्स होते हैं वो सोल्जर की तरह यहाँ पे कोई रिस्क नहीं है, तो आप इस तरह से मदद कर सकते हैं। और इस कॉल के बाद जो रिटेल इन्वेस्टर थे उन्होंने बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट किया था। अगर आप कौंसल बॉन्ड में इन्वेस्टमेंट देखेंगे तो सेवेंटी परसेंट जो होल्डिंग थी वो एक लाख पाउंड, एक हज़ार पाउंड से कम की थी। मतलब house hold, small house holds ने यहाँ पे जाके इन्वेस्टमेंट किया था देश प्रेम की भावना से, एक मतलब देश प्रेम की भावना के साथ। अब अगर हम इंडिया की बात करें, इंडिया में इंडियन प्राइम मिनिस्टर ने पीएम केयर्स स्कीम में इन्वेस्टमेंट कर, पीएम केयर्स में पैसा डालने की, डोनेशन करने की एक अपील की थी और सिटीजन्स ने बहुत बढ़ चढ़ के इस अपील को माना और पीएम केयर्स में डोनेशन किया। अगर पीएम केयर्स की जगह हम कॉन्सोल बॉन्ड जैसे बॉन्ड को सेल करते तो शायद पीएम मोदी की इतनी बड़ी स्टैंडिंग है कि रिटेल, जो रिटेल कंज्यूमर्स हैं या हमारे हाउस होल्ड्स हैं वो बहुत तेज़ी से इन बॉन्ड्स को खरीदते। अब बॉन्ड्स को खरीदने का दो जो है बेनिफिट होना था। पहली चीज़ क्या कि इसकी प्रोसीड से को हम किसी भी चीज़ के लिए यूज़ कर सकते थे, पीपीईज खरीद सकते थे, एसएमईज को हम जो है बेनिफिट दे सकते थे, किसी भी काम में हम इसको यूज़ कर सकते थे, बल्कि पीएम केयर्स को सिर्फ हम जो है रिलीफ फंड के लिए यूज़ कर सकते हैं। और अगर हमने कौंसोल बॉन्ड लिए होते तो कौंसोल बॉन्ड जैसे बॉन्ड अगर इशू किया होता तो उससे जो भी हमारा रेवेन्यू जनरेट होता उसको हम किसी भी चीज़ में खर्च कर सकते थे। दूसरी चीज़ ये है कि ये एक बेटर ऑप्शन इसलिए है क्योंकि देखिए अगर आप मोनेटाइजेशन करते हैं तो इन्फ्लेशन बढ़ेगा, पर अगर हम जो है कौंसोल बॉन्ड के रूप में अगर हम एक ऑल्टरनेटिव के रूप में अगर इसको लें पैसा जनरेट करने का, तो ये एक अच्छा बेनिफिट भी है क्योंकि रियल एस्टेट को जो है फ़ायदा होगा इससे। दूसरी चीज़ क्या है कि जो भी इन्वेस्टर है, जो स्मॉल रिटेलर्स हैं, ये सोचते रहते हैं कि हम इन्वेस्टमेंट कहाँ करें। अब देखिए गोल्ड के दाम गिरे हैं, रियल एस्टेट का दाम गिरा है, दोनों का दाम गिरा है। ऐसे में ये सभी जो गोल्ड हो गया या बॉन्ड, कोई रियल एस्टेट हो गया या बॉन्ड्स हो गए, ये एक आपका रिस्की ऑल्टरनेटिव है इन्वेस्टमेंट का। बट जो सॉवरेन बॉन्ड्स होते हैं ये रिस्क फ्री इन्वेस्टमेंट होते हैं रिटेल इन्वेस्टर के लिए, क्योंकि इनको जो है सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए इशू के द्वारा इशू किया जाता है परपेचुअल बेसिस पे, मतलब काफ़ी सालों तक, मतलब ये कंटिन्यूटी आप कभी भी इनको रिडीम कराइए, इनका कोई जो है कट ऑफ डेट नहीं होता और इनको जो है कब जब गवर्नमेंट के पास पेइंग पावर होगा तब गवर्नमेंट कॉल बैक कर लेगा। तो ऐसे में जो है इनसे टैक्स रिबेट भी मिलता है और इसलिए इन्वेस्टर को काफ़ी जो है बेनिफिट होता है, इंसेंटिव होता है। फेज मैनर में गवर्नमेंट इसीलिए इन बॉन्ड्स को रिडीम कर सकती है जब भी गवर्नमेंट के पास पैसा हो, और इसको जो है ऐसे में जो है ये एक अच्छा ऑल्टरनेटिव होगा कि हम यहाँ से कौंसोल बॉन्ड जैसे बॉन्ड को इशू करके पैसा जनरेट कर सकें। डेफिनेटली जो हमारी गवर्नमेंट की स्टैंडिंग है उस और गवर्नमेंट की जो क्रेडिबिलिटी अभी फ़िलहाल लोगों के दिमाग में है, ऐसे में गवर्नमेंट जनता बढ़ चढ़ के इन बॉन्ड्स को खरीदेगी तो गवर्नमेंट की भी जो समस्या है रेवेन्यू जनरेट करने की वो सॉल्व हो जाएगी। तो ये एक out of the box thought है और ये हिस्टोरिकली अप्लाई किया जा चुका है, जिसको हम करंट सिचुएशन में भी अप्लाई कर सकते हैं। तो आज के डिस्कशन में इतना ही। अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक करना ना भूलें। Thanks a lot and have a good day.